देखिए अगला प्रश्न हमारा द्विघात बहुपद f ऑफ़ एक्स बराबर four x square plus eight x के शून्य ज्ञात कीजिए और शून्यांकों तथा गुणांक गुणांकों के बीच में संबंध की सत्यता की जांच कीजिए। फिर से वही प्रश्न आ गया, कैसे हल करेंगे इसको बताते हैं। ठीक है, पढ़िए जरा इस प्रश्न को बेटा। हमारा द्विघात बहुपद f ऑफ़ एक्स बराबर हमारा क्या दिया है, f ऑफ़ एक्स बराबर दे रखा है four x square plus eight x, है ना। अब देखो ये पूरा हमारा टर्म पूरी नहीं दे रखी है ना, क्या कर रखी है, पूरी टर्म हमारी यहाँ पे नहीं है। ठीक है, कोई बात नहीं, जब हमारी पूरी टर्म यहाँ पे नहीं है यानी कि c, हमारा एक c नहीं है कंप्लीट, अगर स्टैंडर्ड फॉर्म की बात करें अचर पद नहीं है यहाँ पे, है ना। तो क्या होता है, x a x square plus b x plus c, ये हमारी एक स्टैंडर्ड फॉर्म होती है। इस स्टैंडर्ड फॉर्म की बात करें तो यहाँ पे हमें क्या है, दो ही पद दे रखे हैं, तीन पद, तीसरा पद नहीं है, यानी कि c नहीं है हमारे पास यहाँ। जब c नहीं है हमारे पास यहाँ तो c क्या होता है, एक अचर पद होता है, है ना। C क्या होता है, एक अचर पद होता है, और अचर पद जब नहीं दिया है तो क्या मान लेंगे उसको हम, जीरो मान लेंगे, यानी कि जीरो होगा, है ना। क्या होगा, जीरो होगा। चलो तो पहले तो इसके हम क्या करेंगे, गुणनखंड करके हम शून्यांक निकालेंगे। अब शून्यांक इसके कैसे निकलेंगे, देखो four x square plus eight x बराबर रखते हैं इसको जीरो के। देखो पूरे में, सभी में, पूरे समीकरण में ये क्या हो गया, समीकरण नंबर एक, समीकरण एक में चार से भाग देने पर, चार से भाग दे दीजिए पूरे समीकरण, तो ये हो जाएगा x square plus two x बराबर जीरो, और जीरो में चार से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, जीरो हो जाएगा। तो सभी क्या हो जाएंगे बेटा, जीरो हो जाएंगे, है ना। अब यहाँ पे देखो x कॉमन ले लो, क्या ले लो, x कॉमन ले लो, तो x प्लस टू बचा बराबर का जीरो। तो इसका मतलब एक तो x बराबर जीरो आ गया और दूसरा x बराबर माइनस टू आ जाएगा। तो शून्यांक क्या निकल के आए आपके, x बराबर जीरो, x बराबर माइनस टू, x बराबर जीरो, x बराबर माइनस टू। अब माना, ठीक है, माना शून्यांक शून्यांक अल्फा तथा बीटा, अल्फा तथा बीटा हैं, तो अल्फा बराबर हमारा कितना हो गया जीरो, बीटा बराबर कितना हो गया माइनस का दो। क्लियर। चलिए अब हमें क्या करना है, शून्यकों शून्यकों का योग, शून्यकों का योग क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है बेटा, अल्फा प्लस बीटा बराबर यानी कि दोनों को जोड़ दो, जीरो प्लस किसको जोड़ दो, माइनस के टू को जोड़ दो, तो जीरो प्लस माइनस टू क्या हो जाएगा, माइनस टू, और यहाँ नीचे कुछ नहीं है तो क्या लिख सकते हैं, वन, वन लिख सकते हैं, है ना। अब ये माइनस रख दो अलग, और वन क्या है हमारा, देखो अगर टू देखोगे आप तो यहाँ पर, यहाँ पे टू, देखो इसको टू यहाँ पे क्या है हमारा, x का गुणांक है, किसका, x का गुणांक है, देखो प्लस का ही तो है, माइनस तो मैंने बाहर ले लिया, x है, x का गुणांक, ठीक, अपॉन नीचे वन क्या है हमारा, यहाँ देखोगे तो वन है मेरा किसका, एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक, है ना। तो ये भी सत्यता की जांच हो गई, है ना, ये भी सत्यता की जांच हो गई, यानी ये भी हमारा उसी के बराबर आ गया। अब क्या करना है हमें, शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का क्या निकालेंगे बेटा, गुणनफल निकालेंगे। अब देखो गुणनफल क्या होगा, अल्फा इंटू बीटा, मतलब अल्फा इंटू बीटा क्या होगा, जीरो गुणा माइनस का दो, नहीं सॉरी, हमारा जो होता है आंसर क्या होता है, मतलब जो हमारे पास अगर गुणा करते हैं तो जैसे जीरो इंटू मल्टीप्लाई टू, इसका मतलब हो गया जीरो, क्या हो गया, जीरो हो गया। अब देखो इसको मैं ये भी लिख सकते हैं क्या कि जीरो अपॉन, ठीक है, जीरो तो हमारा आंसर आ रहा है। अब जीरो को क्या लिख सकते हैं कि जीरो अपॉन, ठीक है, क्या होता है सी अपॉन ए, यानी कि वन, अगर वन से डिवाइड करें तो यहाँ पे सी क्या है, देखो ये सी क्या हो गया, एक अचर पद, जीरो, जीरो जब नहीं दिया है, जब नहीं दिया है तो क्या मानेंगे, अचर पद। यहाँ पे हमारे समीकरण में अचर पद नहीं है, तो अचर पद जब नहीं है तो क्या मानेंगे, जीरो मानेंगे। तो जीरो यहाँ पे क्या हो गया, अचर पद हो गया, और नीचे वन, वन क्या है हमारा, एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है, ये भी तो लिख सकते हैं इसी को, भाई एक से डिवाइड करेंगे तब भी जीरो ही आएगा, तो जीरो अपॉन वन लिख सकते हो। वन क्या है, एक्स स्क्वायर का गुणांक है, और जीरो क्या है हमारा अचर पद, अचर पद क्योंकि दिया नहीं है, ठीक है, तो दिया नहीं है तो हमारा क्या होगा, ये होगा। तो ये भी हो गई सत्यता की जांच, ये भी हो गई। तो इस तरीके से हमारे प्रश्न बनते हैं, दो तीन टाइप के, दोनों तरीके से मैंने करा दिए। सेम प्रश्न है देखो, अब आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, कैसे भी वो पूछ ले आपसे, किसी भी तरीके से पूछ ले, आप कर आएंगे, ठीक है बच्चों। कोई डाउट, कोई दिक्कत, देखो बहुत छोटा सा चैप्टर है, बहुत इजी चैप्टर है, बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपको दो चार चार नंबर आएंगे, लेकिन चार नंबर आप आराम से इसमें कलेक्ट कर लोगे बिना किसी दिक्कत के। चार से पाँच नंबर का ये आएगा चैप्टर, और चारों पांचों में से हो सकता है दो तीन तो आपको उसी में से मिल जाए ऑब्जेक्टिव में से, और एक हो सकता है दो नंबर ऑब्जेक्टिव से मिल गए, दो नंबर हमारे अति लघु से मिल गए, बस हो गया बेड़ा पार, आराम से करके आएंगे, ठीक है। शून्यांक निकाल लेंगे और सत्यता की जांच भी कर देंगे, ठीक है बेटा।